अंबर सोजे है तरसे, खुवर अब जाकर बरसे, हुई सुन पाई रे, आई रे, आई रे, बजे शहनाई रे, प्रतिष्ठा आई रे, बजे शहनाई रे, प्रतिष्ठा आई रे, के खुशियां छाई रे, प्रतिष्ठा आई रे, आई रे, आई रे, आई रे, आई आज के आर्थी करता परवार के साथ पदार रहे है। चलिए सभी अपने इस्तान पर विराज जाएं और आज आगे आने की कोई कोशिस मत करना सब पीछे हो जाओ शारे लोग पीछे हो जाओ अरे मनीज भाई सेट करो भाईयो एक निवेदर आप सभी से मैं कर लूँ जन्म कल्यानक के कलस के स्टॉल लग चुके हैं जिनने बुक कर आए हैं वो भी अपने कलस ले ले जिने नए कलस चाहिए ग्यारा हजार एक्यावन सो ग्यारा हजार एक्यावन हजार एक लाग ग्यार हजार आपको जिस कैटिगरी के कलस चाहिए क्योंकि कल यहाँ पर कोई भी व्यक्ति ना चुके भगवान का अवश्यक करने से ती थंकर प्रभू के जन्म के उपरान आप सभी को भगवान का अवश्यक करना हैं इसलिए चारो तरफ कॉंटर लगे हुए हैं आप कलस अवस्पराप्त कर लाएं जावलिये पन् ब्वह संद हहां का नजारह है मंच पर कोई भी अनवस्चक डिखाई ना दे जिसका स्थान है वही रहे जिसकी बोली है भाही चड़ें गें किसी की बोली में किसी को आ के डांसHein करना है वो कर सकता है जिसको हम इशारा करेंगे बागी लोग नहीं कर सकते हैं मंच हमारा इस तेज हमारा हम जिसे चाहे चढ़ाएं जिसे चाहे उतारें समझ में हाँ रहा तो आज की आर्पी का अप एद कहां जा रहा है ओ लंबरदार इसको आत्मा को नीचे स्थान दो यहां ध्यान दखो कोई भी आगे नहीं आए हमारे देखिए कितने सुन्दर बस्त्राभूशन से सजे हुए यह आर्पी यहां पर होने जा रही है आप पूरे मनेयोग से आपको पूरे कारिक्रम का पूरा आनंद मिलेगा तो फिर सायद आपको यहां से उतारा भी जा सकता है तो यहां पर भगवान जिनेंद्र की आर्थी होने जा रही है सभी लोग पूरा मनेयोग बना चुके है यदि बना चुके हैं तो जोड़डार तालियां बजाकर विश्वास दिलाएं कि हम लोग भगवान की आर्थी के लिए तत्पर है और आज मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि आज सभी ने पौने छे वजे भोजन साला बंद कर दे बहुत बहुत आशिरवाद सभी जैन बन गए हमेशा जैन बने रहों तो अब आर्थी क्या आगाज होता है सब्द को सुर और सुर को साज दे रहा हूँ सब्द को सुर और सुर को साज दे रहा हूँ हे आर्थी करने वाले भक्तो मैं तुमको आवाज दे रहा हूँ आईये भाईयो भोल वाजे के साथ आनन के साथ आज के आर्थी करता परवार के साथ पता रहे है आज के चक्रवलती महराज आसीशी रास्की सोगानी मनीश नीतु सोगानी ठोलिया कुशल जी मधुजी ठोलिया चक्रवलती वनने का सोभाग्य प्राप्त किया है यह परिवार जिनेंद्र भगवान की आर्थी करेगा भगवान को प्रणाम करें बुली आदिनात भगवान की वलो पार्षनात भगवान की वलो महावीर भगवान की थावबियाज प्रणाम्त की भगवान के पंच कल्यानक महुचव की परंपूज गणादीपती गणाचारिये आचारिये पुष्पदन सागर सुरिष्पर महराज की बोलिये पंच परमेश्थी भगवान की जै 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 पंच करनक पंदिश्था महुचव की जै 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 बोलिये आचारिय भगवन पुष्पदन्त सागर जी महराज की बोलिये आचारिय गुरुवर पुलेक सागर जी महराज की जै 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 वोरिय पारपूज गुर्वर प्रणाम सागर जी महराज की जै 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 जग मगदीप जलाएगे आर्तिकर पेहाज हाथ जोड विर्ती करे सुनियों जग सिर्था पतित बखुत पावन किये सोगिनती कोई करे आंजन स्यतार प्रभुर बुर जै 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 जीन दे जै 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 जीन दे जय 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 नएदे बाजी छम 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 आजे खुमरू आठों मेती पकने के आरती करूँ छी बाजी छम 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 लोग नाथ भगवान चिनन देव की आरती हैं सबी लोग अपने अपने स्थान पर खड़े हो जाएं ये भगवान की आरती हो रही है और आरती आप जानते हैं कर सकते हैं निट्य कर सकते हैं भक्ती कर सकते हैं बस इस्टेज पह आने की कोशिस नहीं करना नीचे जो करना है ये करो तुमारा इस्टेज है सली obras चम हो बाझाए चम चम है जैंब मोड़ी चम ऑना59 अमर्ट्छे चम करो बांचे ट्नों के ती पह्ले के आरती कर जे बाझे चम चमे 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 बाजे घुंगे दू, बाजे घुंगे दू आथों में थी पकलेंगे आज ती करू बाजे चमे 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 याख भिधी मंगले आजथी जीजे यहां विधी मंगल आरती कीजे पंच परम पद भज सुख लीजे चम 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 आजे खुंगरू आजे खुंगरू हाथों में दी पगले के आरती करो आजे चम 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 पेखेली आरती शीरी जीन राजा खब दधी बार उतार जिहाजा ओ पेखेली आरती शीरी जीन राजा ओ पेखेली आरती शीरी जीन राजा खब दधी बार उतार जिहाजा खब दधी बार उतार जिहाजा जय हो जय हो तेरी आरती करो तेरी आरती करो रतनों के दी पगले के आरती करो जी बाजे चम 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 बाजी खुंगरू जय हो जदोर हातों के उठा करका जदा जय हो जदा हमला कर levar ऐंड़ 14 जीन राजा जाए भर्रक्शन हीली आरती शीरी जेन राजा जाए तेर्स का आरती शीरी जीन राजा जब दधी पारी उतार जिखा जाजा ह permettre तेरा साचा हे दर्मार, बाबा हो बाबा तेरी हो दिये जेकार, बाबा हो बाबा मैं बाबा हो बाबा, मैंने जिर शर्मम वाले बाबा केसी चाही ने पहा आए बाबा हो बाबा बही ज़रा तोदा हाथको ठाए पर ये पंचपरमेश्थी भगवान की पर ये भगवान के पंचगराक पदूश का महौशल की जै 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 और थोड़ा से लिए अब अपनी तालिया और इधर से म्यूजिक और अपना फाव आई ज़रा दोनों हाथ तक उठा ले आज नील कबल जी भईया खड़े हूँ यहां पे भगवान कशी चड़नों में और हमारे ठोड़िया परिवार जो आए हुए है तीन लो और कहिंगे तेरा सांचा हे दर्बार अजे बाबा आप ना बजाए भाई प्लीज अभी आप ना बजाए वो क्योंकि आप बड़ी दूर है सूरज आप बहुत दूर है वो ताल नहीं बेट रही है तेरा सांचा थोड़ी देर के बाल आप बजाईएगा जब बोलेंगे त अरे बाबा हो बाबा मेरे बाबा हो बाबा केसी छाई है बाहार जी यह भी थी मंगल आदती कीजे यह भी थी मंगल आदती कीजे पंच परम पद भज सुख लीजे अज सुख लीजे परम सुख लीजे तेरा साचा हे दरबार बाबा हो बाबा वे दूसरी आरती सिथन केरी सुमिरन करत में चत भब भेरी और तीसरी आरती सुरी मुनिंदा तीसरी आरती सुरी मुनिंदा ओ जनम मरण दुख लू जनम मरण दुख लूर करता तेरा तेरा साचा हे दरबार बाबा हो बाबा ओ तेरा साचा हे दरबार बाबा हो बाबा है चोड़ ती आरती शीरी उव जाया तर्शन देखत पाप बनाया पांच में आरिती साधूति हारे कुमती विदाशन शिवी अधिकारे वैं छट्टी क्यारा पति माधारे शावत की बंदों आनतिकारे वैं साथ में आरिती शिरी जिनवारे ध्यानत सर की मौक्ष सुख़दानी जब लियो पंच परमेश्टी भगवान की गुरुदेव की आरती होगी इतना इस्थान दें कि पीछे बालों को भी गुरुदेव दिखाई दें आधी-आधी पार्टी बना लो कवड़ी में कैसे रहते हो एक तरफ गंगा महिया एक तरफ ठोलिया आमने सामने आजाईए और हमारे बहुत अजीज चार रखना चार आत्मी है बिट्टा जी आएं यहां पर गुरुदेव की भी बड़ी क्रपा है यहां पर छोटी मा और छोटी बेहन चोटी हो या बड़ी हो आजाओं दीनों आईए आरती करने के लिए बिट्टा जी भी यहां पर आएं और हमारे रह चक्रवर्ती परिवार के साथ यहां पर मंगल आरती करेंगे बिट्टा जी क्या सक्सियत है ये कल बताया जाएगा आज आप भक्ती करें गुरुदेव का आशिरवात प्राप्त करें आरती करें जो लोग बैट गए या तो वो ठक गए है या उनकी गुर्देव के प्रदी भक्ति कम है जिनकी भक्ति है वो खड़े हो जाए अपने इस्तान पर हमारे निर्मल जी महायगनायक अध्यक्ष त्रष्ट के कल्पना गोधा पधा रहें सौधर मिन्तों हर जगे इंक्लूड ही र जो जो गर्देव का भक्ति है वो दोनों हाथ उपर उठाए तो मैं कसम है पड़ोसी की तालीमत बजाना खाली हवा में ऐसे हाथ लहराना जैसे दोनों हातों में चमर है और कह रहे हैं क्या भाईयो आएगा चलते हैं ना सारे चार देना सारे चार पुष्पदंत गुरुर पुश्प तंत गुरु राज आज थरी आरती उतारे आज पुश्प तंत आज आरती उतारे भाईयो एक सेकेट देखो धोल वालों से मेरा निवेदन है कि अभी ये आरती हो जाए फिर थोड़ा आपको चांज दिया जाएगा फिर आप अपने धोल के मात्यम से आरती पूरी करेंगे अभी नहीं बजाए अभी खाली आरती हो जाए उसके बाद आपको चांज चलिए द पुष्प दंती गुरूराज आज थारी आरती उतारे आरती उतारे मुष्पे दंते दिशी राज आज थारी आरती उतारे अजी लाख लाख दीवड़ा से आरती उतारे अजी लाख लाख दीवड़ा से आरती उतारे और मा मतुरा के राज दुलारे और कोमर चन्बी जी की आँखों के तारे अरी चन्बे है जन्बे के गोनियागा आज थारी आरती उतारे चश्मे गोनियागा आज थारी आरती उतारे अज थारी आरती उतारे अज थारी आरती उतारे मालूम है यह इंद्र नानियों को आगे क्यों बिठाला है यहां बैठने के लिए नहीं बिठाला है गुरु भक्ती करने के लिए बिठाला सभी खड़े हो जाए और आगे आ जाए जितने भी इंद्र है जितने भी इंद्र है थोड़ा आगे आ जाएंगे और गुरु की भक्ती करेंगे और कहेंगे हम सब दीवाने हैं गुर्देव के कितने दीवाने हैं जरा तोना हाथ उपर उठाईए और कहेंगे क्या दिवाना गुरुवर्का ये सारा संसार दिवाना गुरुवर्का दिवाना गुर्वर का ये सारा संसार दिवाना गुर्वर का जै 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 कुरुदेबा जै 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 कुरुदेबा जै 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 कुरुदेबा जै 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 और जैसे वीराने में आके नगर कोई बस जाए और जैसे शबरी की खुटिया में रामचंद जी आए और जैसे पत जड में सावन रिमजिम रिमजिम गाए मयूरा ना तेरे अंत शर्णम आज दिवाना गुर्वर का जीवाना गुर्वर का नहीं खेलेंगे आज गुर्देव के साथ हम भक्ति की होली खेलेंगे कितने लोग भक्ति की होली केलना चाहते हैं दोड़ा हाद उपर उठाइए और कहेंगे क्या अरे भक्ति की उड़ेर गुलाल आज जिन शर्णम में भक्ति की उड़ेर गुलाल आज जिन शर्णम में और पुष्प दंत गुरुदेव विराजे यहां ज्यान की उड़ाय गुलाल आज जिन शर्णम में यहां ज्यान की उड़ाय गुलाल आज जिन शर्णम में यहां ज्यान की उड़ाय गुलाल आज जिन शर्णम में यहां ज् और यहां परबर से घ्यान की बदरी और चिन शर्णम पारस की नगरी चिन शर्णम पारस की नगरी पंच कल्यान लग प्यारा लगे हमें न्यारा न्यारा मंदिर में प्रतिमा होगी मंदिर में प्रतिमा होगी मंदिर में प्रतिमा होगी मंदिर में प्रतिमा होगी अए पुलक सागर की वाणी ने भै खड़ी ही प्यारी लागे मंदिर में प्रतिमा होगी अर शंक नगारे ठोल मजीरे खुर्चर्णों में पाजे अर शंक नगारे ठोल मजीरे खुर्चर्णों में पाजे शंक नगारे ठोल मजीरे खुर्चर्णों में पाजे शंक नगारे ठोल मजीरे खुर्चर्णों में पाजे जए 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 काशिक से जो धोल आए है उनकी एक दोनी ऐसम को बापिस भी जाना एप दो गया झाल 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 स्वागत अभिनंदन करें सभी लोग एक बार जोड़ दार तालिया वजाकार स्वागत अभिनंदन करें सद्वागत आखिएवाद आखिएवाद दामान गुरुदेव से आशिरवाद प्राप्त करें और हमारे स्वागत अध्यक्स राहुल भाई, जिम्मी इनका विनंदन करें सची प्राणी और सौधर मिंद्र उस सम्मान में सामिल गगंगा मैया में जब तक के पानी रहे मेरे गुरुव तेरी जिंदगानी रहे गंगा तो बुला लो गंगा आजाओ जिंदगानी रहे देव गंगा मैया गंगा मैया में जब तक ये पानी रहे मेरे गुरुबर तेरी जिन्द कानी रहे देवा ओ गुरु देवा देवा ओ गुरु देवा चलिए भाईयो माराच्ची को चाना भी है चलिए हो गया स्वारत सत्कार काम खतम पैसा हजम चलिए अगला आईए भाईयो जैसे आज आरती हुई ऐसे कल भी आरती होगी इतने धूमधाम से होगी बलकि इससे और ज़्यादा धूमधाम से होगी लेकिन हमें नहीं मालिम हजार लोग बैटे है कौन ऐसा सोवा किसाली होगा कोई नई पिक्षर आती तो देखने जाते हैं नया कुछ बजार में आता हूँ उठा के लाते हैं तो आप एक पार सिर्फ अपने इन हातों में जल ले करके भगवान के शिर पर डालके देखिए एक किसान जब बीज पर पानी डालता है तो हलाली आती है जब एक भक्त भगवान का विषय करता है तो जिंदगी में सम्यक्त की पुकार आती है नियामक है तो आप चूकिये मत कोई बड़ी चीज नहीं है सिर्फ मुझे करना है और यह अनुभाव लेना है बस इतना आपको ध्यान में रखना है चले महरे जी देखे कल की इन नानी सूचना सुलना है पंड़ी जी के द्वारा सतीस बंड़ी जी कल की सूचना है इन नानियों के लिए साड़ी पहन करके आएंगी सबकी ववस्ता बहुत शुंदर कर रखी गए सबको प्राता कालिन बेला में साड़ी छे बजी यहां पर पहुंचना गए अविशे जापनुष्ठान अविशेक उसके बाद महा सांतिधारा यहां पर की जाएगी नित्य नियम पूजन उसके बाद जन्म कल्याना की अंतरिक विधी हाँ पर संपन होगी सबी हजार प्रत्माओं के एक साथ आपको जन्मे के उस्तो दिखने का सोबागय प्राप्त होगा उसके बाद बाहर क्रियाओं के माध्यम से भगवान का जन्मावी से बड़ी भविता से देखेंगे सारा कारिक्यम होगा उसके बाद शवधर मिंद्र का आगे दर्वार लगेगा और जन्मावी शेख शोबायात्रा प्रारुम होगी भाईयो हमारे अजित भाई साब जी यहां खड़े हुए हैं अभी भी जिने प्रत्मा के लिए एक लाक एकीस जार रुपे में अपने नाम लिखाना है आप उनके पास नाम लिखा दे हमारे पीछे अधर्णिय सीमा दीदी खड़ी हुई है आप देख रहे हैं अपने संसारिक जीवन को छोड़ कर पुलक सागर जी माराज के चड़नों में अपने जीवन को शमर्पित करने वाली वह महला शीमा जी यहां मुंबई वो गया यहां उपस्तित है एक बार जोड़दार तालियां बजा का है उनका स्वागत अभी नंदन करें वो आपको कुछ दिशा निर्देश दे रही हैं कुछ बातें बता रही हैं जरा ध्यान से उनकी बातें सुनें क्या ओमेश भीया यह भूमिका नहीं थी मैं तो आपसे यह बताना चाह रही थी कि आचारश श्री ने पुलक सागर जी ने अपनी बात अधूरी कही थी क्योंकि फूल कभी दो बार नहीं खिलते, खिलते हैं क्या, फूल कभी दो बार खिलते हैं, नहीं, फूल कभी दो बार नहीं खिलते, जन्म कभी दो बार नहीं मिलते, मनाय हम जिन शंडम पंच का लियानक ऐसे आउसर बार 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 नहीं मिलते, तो यह जो आप अभी नाटक देखने जा रहे हैं नाटक नहीं है यह पार्षनाद भगवान के दस भाव हैं और आगम के अनुरूप इनके दसों भावों को आचार श्री पुलक सागर जी ने खुद लिखवाया है बैठकर हैना पूरा ये प्ले जो आपके मिध्यात को गलाएगा और सम्यक्त का कारण बन कि यहां की प्रजा भी वही करेगी जो उनका राजा कमट जाहेगा अब यहां समय की सुई भी कमट के इशारे पर नाचेगी कमट अपने अहंकार विवादों में दर्म के प्रकाश से दूर होने लगा और बाप में लुट उखने लगा और बापके भार्ण का दिर्मान स्वयम करने लगा और बापके पाप कर्म के उद्धे से अपने ही ब्रादा की अर्दांगीनी वसुंद्रा को अपने कामों ख्यालों में वसा भी जैसे जैसे दीद बढ़ते जा रहे थे कमट की आशक्ति वसुंद्रा को लेकर सिर्फ बढ़ती ही जा रहे हैं कमट का हर दुश्कर उसे धरक के मार्ग की ओर ले जा रहा हुआ क्या करूं विवशु अपनी भावनाओं पे सैयं नहीं रख पा रहा हुआ अपनी लालसा पे अंधुश नहीं लगा पा रहा हुआ कानों में सिर्फ वसुंद्रा वसुंद्रा नाम की ही द्वनिक सुनाई देती है अपने अपनों नेत्र बंद करता हुँ तो वसुंद्रा का सुंदर और सुडोल शरीर ही दिखाई देता है ऐसा लगता है कि उसके सुंदर शरीर का स्पर्श आप उसके गुलाब के फूल जैसे और सुरत दे और गुलाब की पंपयों की तरह एक एक करके फोलता जाए मैं वसुंद्रा के गुलाब जैसे शरीर को गुलाब जल की भाती ग्रहन करना चाहा कमट भूल गया था कि देह की काम वासना ना सिर्फ देह को भत्म करती है बलकि काम वासना एक ऐसी अगनी है जिस पे लालसा की हवा लगती है तो उसे सिर्फ बढ़ावा ही मिलता है और जहां काम की वासना वास करती है वहां धर्म और गुद्धी कभी वास नहीं करते हैं कमट सिख रही काम बाड़ी से बिड़े थोग और अपनी वीदना को सेहन करने की असमर्थता उसे साफ दिखाई दे रही थी समय बीद रहा था और अपनी काम वासना के चलते कमट खर्च हुआ जा रहा था है मित्र तुम्हारी अवस्ता देख के मन घबरा रहा है सब उचित तो है कुछ उचित नहीं है कलहन्स मन जिसे बान एक सकता उसकी जिश्टा करवेड़ है सित्ती थी बदल रही है लेकिन मन की अवस्ता नहीं दिन से रात्री हो जाती है और रात्री से दिन लेकिन इसका विचार मस्तिश्क में कुछ कर जो है मित्र कलक ऐसा क्या हो गया जो तुम्हें इतनी बीदना दे रहा है मेरा ये दे प्यार पाने के लिए तब रहा है मेरा ये दे मेरे ब्राता मरुपुति के अद्रांगिनी वस्तुरा को पा लेना चाहता है मैं पुल ही दो चुका है ये क्या अनर्गल कहे जा रहे हैं तुम्हें ग्यात है कि उम्हारे मुख से निकली ये बाणी पाप के दल्दल में सदय्व के लिए चकड़ लिए बला कौन अपनी फुत्री स्मान अपने अनुच की फुल्वत के लिए ऐसे आपती चलिक विचार राता है इस विचार को भूल जाना चाहिए अत्वा कलापी इसे अपने मस्तिष्ट में जगण नहीं देनी चाहिए ये नींदलिया है अयोक्या है तो पराई स्थी का सेवन करते हैं उन्हें नर्ग में स्थान मिलता है फिर तो अपने ही अनुच की पत्नी यह तो वहां पाप है किसी पर्स्त्रिंगी अभीलाशा मात्र से नष्ट ओपर नरग चला गया क्या तुम जैसा पुष्वी का साधरन हनुष्य नष्य नष्ट नहीं होगा अरे उसका पिता कुल्य जेश्ट है क्या तुमें इस विचार मात्र से सुख्ष्म सील जाभी नहीं आई कि या तो मित्र को के सबेव साथ देनी के मचन को निबाले अन्यथा अपने इस परम मित्र कमठ को मृत्यू की आग में खाक होता देख ले क्योंकि मेरा अपसुंद्रा से मिलन नहीं हुआ तो मैं मेरी मृत्यू निश्चित है कुछ दिनों पश्चाद कलहंस के लाग संजाने पर भी कमठ कामा हुआ कलहंस की सलाह और कमठ की काम वास्ता में जित कमठ की वास्ता थी हुए एक समय आता है जब मरुश्यकों सद बुद्धी या दूर बुद्धी में से किसी एक खुछ चुटना परपड़ा है कलहंस ने मित्रता के लिए सद बुद्धी को दाख पे रखा और अपने दीजी नीगित स्वात वशाद उसने दूर बुद्धी से कमठ का साथ देने का पिश्चे गिया और घरुबुद्धी की स्त्री वसुंद्रा के पास चापाँ ज़ा है सुंद्री वन में कमठ अस्वस्ता है कोई देख्वाल करने को भी अपना नहीं है क्या हो गया हमारे जेश्चे जी को वो की इंदो है कई रोगों ने उन्हें हर दिशा से घेर लिया है उनका श्वास्त गिरता जा रहा है कई दिनों से जब फाल चाल नहीं मिला तो मैं स्वैम कमठ को ढूड़ने निकल पड़ा और पाया की मुवन में अति गंभीर स्थिती में अपने दिन गुजार रहा है अत्वा ऐसी स्थिती में उन्हें विक्त से ज्यादा एक परिवार की अवशिक्ता है आप शिक्र अति शिक्र कमठ तक मौचिए अत्वा हर संभाव सहाईता कीचिए एक दिन कमठ अपने धैर को खोता है लाल सा की मिट्टी में वो पाप का भी जिन गुजा है खरहंस मिलने को आया कमठ ने हाल बताया कहा मन की व्यथा तुम सुन दो पासना के रोप से वो था जूपा एक दंदर में जेश्च बना महापापी यह क्या स्थिति हो गई है आपकी आपके रुग्रता का संदेश आपके मिधर कल्हक से प्राप्त हुआ आपके क्या साहता कर सकती हुआ है हे सुन्दरी मेरी रिखनेता की वजय भी तू है और मेरी आउशली भी तू ही है आपके यह कैसी अनुचित सिवार्ता करें अनुचित को उचित बनाना हम मनुष्य के हाथ में जब से तुम्हारे सुन्दर और सुदोल से दी को देखा है तुम्हारे प्रेम का रोगी बन बेड़े अब जब तक तुम आउशली बनके मुझ में नहीं समा जाती है यम्राज को मेरी मृत्यू से मेरी भीट करने से दुकूल नहीं रोग सकता आप स्वयम पाप के भागी बनके और मुझ से ऐसी बाते करके मुझे नरत का रास्ता ना दिखाए मैं आपके अनुच ब्राता के अर्धा के लिए हूँ आपके नेत्र के सामने जो ये लार्सा का पुहासा चारा है उसे स्वयम से दूर कीजिए ये पुहासा नहीं ये तुमारे लिए हमारा प्रेम है अब मेरी मुक्ती भी तुझ से मेरी शक्ती भी तुझ से हज्चा सुक्ष मुभी ना आई क्या बहू क्या जूटा आई मापी बन के खोया आपा किया जद्वा चान। हज्चा सुक्ष मुभी ना आई क्या बहू क्या जूटा आई हापी बं के खोया आपा किया जद्वा चान। हाई तर्क में जाके वो जल जाएगा हब खब की ठोकर वो हब खाएगा हब जाकर वी इसको छुटकारा ना मित पाएगा तर्क में दूढ गाएगा जाएगा जाएगा प्राइख रवस्टकारव प्रुटका लेखाएगा जाएगा आसना थी मापी मरे आदा थी कुटी कुई लाल सा भारी तूट गई वसंधर आलाचारी तूट गई वसंधर आलाचारी जिसी सदेव चेश्ट उठाता का धरचा दिया आज उन्होंने ऐसा कुट कर्म करके कमट ने खुट को सदेव के लिए दुशित कर लिया ऐसे निंद काम करने वाले कमट ने वसंधरा को अपने भीतर कर लिया और राग उन्चेश्टाओं सहित अनेक प्रकार के वारता लाप से उसका सेवन भी किया वासना के मार्ग में कभी सद्गुद्धी से मेल नहीं होता और कमट ने जिस मार्ग पर चलना शुरू किया था उसकी हर गली उसे सिर्फ नर्की और अगसर कर रही थी उसने उस पवितर रिष्टे पर अपनी वासना की भूंग तपकाई थी जिसे एक पिता पुत्री के रिष्टे की तरह पवितर माना जाता था हमारी अनुपस्तिती में ऐसा क्या हो है जो हमारी प्रजा के चहरे लटके हुए है खुलकर सारे विचार व्यक्त करने वाली प्रजा आज मुख वोकर हमसे अपनी नजरे क्यों चुरा रही है आप जिस्ति इस समाज के वृत्त है क्या मैं आपसे अविक्षा कर सकता हूँ कि आप मुझे इस चुपी की वचह बताएंगे महराज ऐसा खुकर्म किया है उस उष्ट कमटने कि हम पुझी कहने की सीमे भी नहीं है अपने ही ब्रहता अमारे मंत्री मरूपुती की अर्दान दिनी वसंदरा के साथ उसे अपनी वास्ता का इनो ना पेल खेला है यह सुदकर हमारा दिल लच्जा से फर गया है ऐसा कर्म करते पुड़े उसे जितनिक भी लच्जा नगी है उसकी इस दिल रच्जता के लिए उसे ऐसी अगनी में जोका जाए जिसे कोई चल पुझा ना सके उसे ऐसी कोई खाई में डाला जाए जहां से वापस आना उसके लिए असंबव हो उसे ऐसी सित में पुझाया जाए जहां उसकी पुझादी की तरफ वर्भी अकर जाए लेकिन उसे जादेने का हग मरुपुथी के पास उना चाहिए मरुपुथी तुम्हारी अर्ठांगिने के साथ ऐसे दुष्ठ कर्म करने पर उस दुष्ठ कमठ को क्या दट दिया जाए महराज क्याद है मुझे कि नीज खुर्दिका को कर्म किया है कमठ ने कि यदभी हो मेरा भाता है कि तुमन ख्रोधित हो रहा है फिर भी आपसे रात चोड़कर विनदी करता हूँ कि उस पे क्रुपुआ बरसा है और डंडिट मत केजिए कि यह समय प्रास्तिर का नहीं है मरूदी नियाय करने का है तुम प्रजा के साथ अन्याय होगा और राजा हर्वित नियाय करने वालों के साथ अन्याय से पेशांते हैं और अन्याय करने वालों के साथ अन्याय से हैं तुम्हें वयां दीती के क्या हो, क्या हमें नहीं पिला है, दंदनिय को दंद मिलना चाहिए, और बंदनिय की बंदना होनी चाहिए, खेद नहीं करो, शिक रही घर जाओ, जैसे अंदिया दिया महाँ आज़ाओ। इस पुंदर्म के लिए उस नीच कमट को देश निकाल दिया जाए, अध्वा कड़ी से कड़ी सजा दी जाए, जो प्रजा के लिए एक उताहिद बने, और कोई ऐसे दुष्ट कर्म को सुवपने में भी करने का साहत ना दिखा पाए है। राजा अर्विद की आगया से कमट को देश निकाला दे लिया, और कमट के देश से निकाले जाने के पाद, उपकाली नामक परवद पर, और अध्वक के कार, भूटा तामसी हो गया और शिरो घरताबक पढ़ देने लिए, अध्राद, डोनों अध्वा से इसे की बड़ी अजड़, अदूब डोनों तेश चाले और अध्व्वा इसे की बड़ी बड़ी जा हो फिर दाद ही अगया से गजब बड़ी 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 खे जए्वा फो गड़ी में विसे निकाले कि नग्वाने के लिग यववा के लिए अववा इसे अख में गवाताबक, इसे अधुजाजाना इसका लास प्रमेट है, इस वाइट प्रिद्धियू सौदिया, विन्नी की उचका चर्दा नहीं वरोग दी, तुझे भी एक पीरी तेरी प्रिद्धियू स्वाइगी। अधुजाना इसका लास प्रिद्धियू स्वाइगी। अधुजाना इसका लास प्रिद्धियू स्वाइगी। इसका लास प्रिद्धियू स्वाइगी। इसका लास प्रिद्धियू स्वाइगी। अधुजाना इसका लास प्रिद्धियू स्वाइगी। अधुजाना इसका लास प्रिद्धियू स्वाइगी। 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 मैंने सबय पिता श्रीकी स्रंवा करी राजे के करीब रहेगी की कोशिश की उनकी आग्जों पे पानगी की कोजिश की फिर जो जो मैंने चाहा हो तक जे लिला क्योंके मैंने पिताश्री की सेवा इनकी से जोग के की मैं राज़ाजन के संदेश को समझा उनका करेमे बज़िए की माँसान होती कि मैंने जहां प्रेम को जगाए आपको जगाए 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 लगता है इस दो बड़ी माते बोलें उससे मेरा स्थान चीनेगा करना भी नहीं बल्कि मुझे आपका स्थान चाहिए भी नहीं कि आपके करण आपको जखनगे कर जाएगे वहां मैं आना भी नहीं चाहता अन्जाम मेरे मैंने मी प्रात्रत प्रिया आपके चुछाब कर दिये देदे जिन ख़बू से नहीं प्रात्ना है कि आपके प्रों मैं सिल्फ मुझे यह अदसर्ग भूद रहो करिंटान, रहो सथनल रहो है नहरो एड़िनान, रहो दिया लाह मुच्यान, रहो रेस साहलने, तो कि dłन का उता है करता रहो भाब पनासना ओम खासो करें वन्याने, रहो है जा से अण मेल ऐग्याने, रहो है उता हर्मय जा है। करने के पिस्टा यहां अपने कुष्ट बादा हिए। विद्धिन विद्धिन निराद अखने समय के साथ समय चिखती बना करने के लिए चपते चपते सब्सक्राइब नोचे जहां का समय का समय को शब्सक्राइब आदे लुआ मुझा जए आधिन पती सब्सक्राइब थाओ उटो है इसा इतर समय के लिए बहुआर नोचेर अदो है काम काने का सब्सक्राइब है restrict काईerek सुष हो शंबल्सक्राइब थाया है कि जो अधिए मन्त था बहूंचे dos 1 अधियों दॐसको ठाज्ल आखंघ करीजे हैं का कि उस्ऐन आखंचे क्या बास लाज महांवां है कि जनामोन खाज वे समय है प्राख करें प्राख करें पर चल्म में तुझा जनुमें दैसे हैं तुझे यहाद है कि तुझे नाम मंत्री मुर्ण भूदी तुझे मेरे रात प्रें के प्रेंगों इसका धान का अच्छों नहीं कि अधा इस सामें पाख करें आला प्राधी हाथी बढ़िद द्धान को पाख एक रहाद दो अगरन में दुखुँदुदुदुदुदुद द्धान का अगर जय तो पाख अगे दिन है द्धान अगर यान है तो पाख ज़द भूदुदुद धन अगर आदाश है तो पाख एक खाए जैसे जैसे तेरी जीवन की एक रहा बात जाएगी तेरा पाख तुझे खांस से उत्मात दूद गता जाएगी मुख्ष के बाद पर आविरूना है, तु सिर्फ धन का ज्यान निम्हां तक पहुचा गता, तु नो ताथे इस तरद में पेड़े गालेगा, तु पापर गिज़ तुझे कभी बाद में नहीं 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 देगा, और तुझे नरग की को ठके निदेगा, नरग की को बाद एक कम हरों से सौ कम दुख कर देगा, धन के लाप अगर के बाद है, तो कुझे के नाम को ठोगा, जो घंके से धन के नाम को ठाम को ठाम होगा, जो घंकर का हर अंहें को धुख कर देगा. पुख कर देगा, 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 पुख कर दे च्जण से इसे इसों 20 कि गुटा कि एक गुटी उसके एसाने वाले लाका पलम कभनें निदा सणथ है उसके इसमिल्त करें एक घुटी जोे में चुम्टा करेंіш नियान आखी किसी भी जीव को वो तुखी नहीं करता जिस से इंसा हो वेसा पूचर वो नहीं करता शाख वाउ से रहेकर सुखे वए लास पदे बाख खाता इसी समय उक्वाद निकरता जबते समय देग देगर वाउ पदेगा अधरियों का संथ उससे प्याद लिया विशाख आए परने के वाणा अधिया जीव को दूब दूब देगा इसी लिए अपने शड़े को अधिया आधिया वनके बढ़ियों के साथ शाहती से रहता शाव और वनती का अधाव जैसे बड़े में लगा शरिफ वैसे परश्चप्वी को एक उनीवी में शीवाद जिने लगा वो मात पस्ती एक वेक बढ़िया दनीका सथरह कदे आ है और वह वह शकिती नों के इनों के लिए पीचटवे किरके उसके खियान का कमण दिला और सिद्धी को प्राप्ति करने के लिए उसने उसी इंशन आहा चल्गा जाता है मन्ने समाधी का भाव रखने वाले पज़गों या पिछले भूमे वरुदी को बादी कमण दिला इस भाव में सरब बढ़ के लिए और अचलों से समाधी को अपने प्राहा जाद का जिसके दिला उसने अपने तीनों पहुंबेर एफिर्वद के ज़िए जिसका ना शशिक्र और खात करने वाने सब्सक्राइब को पांच में सब्सक्राइब को बनागा तो कभी चारणों के दारी नियुक्त कि यहां अपने सचे पिताई को अर्मुनिराज की पुझा करता है अनियुक्त कि देखो कि अवर्ण पिक करणक्ष के जाहते हैं जब एक हाते काजी उस्वाइब के सुखों को बहुता है वहीं जज़सकों सब्सक्राइब को जाता है उससे अप्याइब कर अगलों के पांच में सब्सक्राइब करें कि आगए अगान अगलों करेंके लिए समाइब को कुनिरा से अभाले के लिए एक डहते जोड़ा नहींदू competitors नवोसू कुछी थायद लेए एन इन यह सुखकर काप नहीं थां के बार को अब सिर्फ खटाओं, उस्वास से अगरा और उनी थां को बना, जिससा मन के बिना पुचन, मान के बिना पुचन, मान के बिना पुचन, पदियों के बिना पे, जन के बिना समंद, सुदे के तेज के बिना के बिना पुचन, मान के बिना पुचन, मान के बिना प्रिजयर के पेना ये जीमा तुटा है अधा सकार के साँ मोगों को आगाइए और आगा से रख पकरी बोचा आगे ये दो धन सब उत जागार कमेए और आगासे दायर बोचा आगे धन को आगा तो मोगो पाना शर्ख और मोगों के जीमा तागा पुनिया अपना त्या और तवस्या को सांसा सुख और भावे भाव का स्थाने रहाए अपने को हर से जोड़ा है अपने पहन को ही अपना कर बना है पुनिया और अपनी बेगने को निराज के रहने से परी अपना का जैनेश्वणी निक्षा को कहते हैं कि आपके द्वाली गए इंशानी आप भी दशा नहीं है उसी तरह जहाएं पुनियाज अपने बोने के लिए से रहता बारा चारों पहला है अपनी दूसरी को प्राने में रुकाराट नहीं पचारा अपने में अपने दूब करना किसी सुपे हमे में आपको इसे सचकत आपने करना पुस्तों पार चारा जानी एक पार अभी निराज किसी के लिए पूरत अपकत रहें निराज के समीड़ा आप योगो निराज का दा चिन देवे में विए वर्मता जाना अजिंग सबस्सवी निराज के समीड़ा इस निज़ा जाना अज़कर तेवार एक उसो पूल पूसुच्वाद के सहे रहे हैं और अगर पे उनल प्रेयों प्रफिगे अगर जाने देगे अगर के वहाँ के साथ सारी की सुप और दो फिके बचाएं अज़ा एक तरफ निराज भूक के वहाँ पे आगर रहे ले पहीं उसी तरफ अज़कर पाप का वधिली मत के अगर देगी और अपे आपको बढ़ा पूसुच्वाद आपको निराज भूक के वहाँ पुश्कर वाँ में उन्यों तो इससे विद्यू प्रफिवान के तेव और उनीरी हुद्या के पाउस से घमक छठ्टें तरफि में गया विद्यू प्रफिवें के 22 सारी आयू कैसे दिए में पताही दीजा। वोदेर्ग संवेक रश्ट सेजीत सदेर्ग नचर्वाइशा चिरिने रभाती एवाग अपने चैया अधिने अपना से जिवनापने एच्पाइब अपनी हाईूप्लों करके अधने एसे अधने चेपर में राजा वच्रपीरियम और लिशा पुर्थियक के रभदियुक्त इस तर्जोस्टा का ऐसा समत है कि पुछुट जाए जाए तो इनके बाद को फुछ गया है कि दूआ आख्रा की बारा है कि इस चक्रवत्री का आप वेवों को राप गुआ था अगलों पाव पीजित चर्वत्री का जाओ रख शेखर की क्रीक कां वेवों का वेवों इसोत लौण्रा गलिए्ट मतो हमें क्यान करना अग्षों सिंस्ट चाण बिद्यानी आप रहा रहा है ऐसा अग्दूर इपभब होते होई लिए वो चरगर में प्रिखने देखे कि इस सब्सक्राइब लोगते है विट्ट चाणी का अग़ेरा अनलट चेस्टर में रहा है वही सुपको अमार ज़ने माला है अमार का अगवी वेड़ों सुपको बिदे में वाला ज़ने उसमें तो आखुल का चरगर की प्रिखने में रहते हैं अंदर में अदबोर यामर परने पिसी सी प्रतिवी अरिन देवी पिज़ा करते उनीवरों को सावा करते शाज पर साथ्याय करते सावाइक याल ख्राएक करते इसका साथ्याब वेड़ों को फोबिके पाद एक अबस्ट की फिक है और ये वेड़ी पिस सावच अधर्ण की प्रिखने में प्रिखने में वेड़ी प्रचिवी पुला जीवन थां के लागरे मारे मज्जाभी के मनें एक आगाना इस जगर में विविना चक्रवर्ति की अध्म पिविध्या की प्रक्ति कैसे हो सकते हैं। की अध्म की अध्म पिविध्या क्याद में विविध्या की आते हैं। कर्प्रिया को तुरुच चीनिया, भूप्रिया मोर्व तुप इच्चा चीनिया, एच्चा इंसां को ससंतोष चीनिया, दिया ससंतोष संतोष चीनिया, दिया संसा चीनिया, दिया संसा चीनिया, दिया संसा चीनिया, दिया संसा चान भेव तुप तुप उसनी मोख्ष चीनि तो उसका भी आकान चीन दिया मत करा दूर अपर पाक करूंपर बढ़े मश्च करने के कमठ जैसे कितनों को किते फों तक भटका दिया आप किते फिरागी पीन अगर्टन को समझ चक्रवर्ती के चौकर अगर्टन सब्था पुच्छ कर देकिते इस तर्व किना को प्राक्त करके मुझे पीराजी जीवन ही घर्द लगने लगा मैं इटिर अब वर्ष अपनी इच्छांसा चक्रवर्ती के बुर्व लग होगे प्रश्ट करने वादा है, जुष्ट है, अक्वा क्लेश की खान है, ये समस्त दोष्ट का भंदा है, पिछने हूं के वर्भी और इस जन्म के राजा भजा भी को वासरी पहरारादी की खावती हुए, और दाजा में भी गुल्लब सहिंद को ठार करें, अधार मुदिक्ष्ट में यार्ण भी हम्दु खाने के वो कभंबन भी कभं़ बने, कभंब लिरे स्वाद बने, इस हम के सान हमें तब का आज रहते हैं, इचे हमते के होदे पर बैठने हुआरे चक्रवती, अगने के बैर बने चले हुए, पक्रक्मन से जड़े हुए वसरत आप्ष्ट से रगी वह निर्याज रत्म त्रे से सूखने लगे। सुमध की थाने में भूज़क करने वालिक चक्रवटी अब हाथ भी भूज़क करने लगे। वह ने इस चौदर रत्म पाद त्याद करके तीन रत्म करहन की थिए। विभ्षाम का ठियाँ करें अखड़ आनक के नानी सलदा करें, जिना विजादानी उत्थाशियां के को सेरा उन सभी के संद का परियाँ करें, असन्त प्रणा सब आसंद करें, वार बेलएं लास करें पें जेतरे मेरो आत्मा का ठास पेंगे एक दिन मों से कही त्यावी में जित भूगा योगार होगा है कत्काज पुराने भाव में अजगर बनके मुनी हत्यागा गिनोना पाप करने वाला कमट इस भाव में एक पापी भिल हुआ और मुनिराज के पास पहुशा ये नगनम उनी जंगल में स्वयम नहीं आया आज कोई जानवर न सही ये ही मेरा शिकार बनेगा आज इसे पता चलेगा कि मेरे वन में आने का परिणाम क्या होता है अच्छा तुझे इसकी पिड़ा का भी कोई असर नहीं है कोई बात नहीं तुझे मारने के मेरे पास और भी कई तरीके है तुझे इस तीखी तलवार से भी कोई विड़ा नहीं हो रही मिल एक बहुत बड़े पेड़ को मुनिराज पे किरा देता है जिसका भी उनको कोई असर नहीं करता और फिर वो एक के बाद एक नुकिल बान मुनिराज पे चलाता है लेकिन फिर भी वो मुनिराज का ध्यान नहीं तोड़ पाता अमरुत रूपी ध्यान में लीन मुनि का ध्यान न ताड़न न भेदन न वद न बंधन और ना हीं उसका तीवर कुरूत तोड़ पाया वरधीर वीर मुनिराज पूरी क्षमता भाव से जिनेंद्र भगवान के ध्यान में लीन रहके अपने प्राणों को त्याग के अपने साथवे भव में सुबद्र विमान में पुम्योदय से मध्यक ग्रैवेयक में एहमिंद्र बन के जन्मलिया और उस पावी भील को मुनिहत्य के चल दे साथवे नर्ग में स्थान मिला पहमिंद्र बन के वो जीव 27 सागरों तक स्वर्ग में तत्व चर्चा आदी के द्वारा असीन सुखु का भोग करता रहा और अपनी आयूपोन करके अपने आठवे भव में राजा वज्रबाहु और रानी प्रबकरी देवी के यहां आनन्द नाम के पुत्र के रूप में जन्मलिया तता चल्द ही योवन को प्राप्त कर आनन्द राजा से आनन्द मंदलेश्वर कहलाए वहां महां मांडलिक राजा होने से आठ हजार राजा उनके अधिनस्थ थे ऐसा महां मांडलिक राजा होते हुए भी धर्म को एक शन भी नहीं भूलता था धर्मात्माओं का वह वहुमान एवं विद्वानों का सम्मान करते थे अयोध्या की प्रजा उनके राज में अती सुखी थी अतह एक समय सिर पर सफेद बाल देखकर वहराग्य उत्पन्न हुआ और जगत हितकारी मुक्ति के स्वामी तथा गुणों के सागर समुद्रदत मुनिराज के उपदेश से मुनि दिक्षा लेकर वे बुद्धिमान मुनिराज बारह तप तथा बाइस परिशा जही के द्वारा समस्त उत्तरगुणों का पालन करते थे वे कठोर तप शरण करने लगे इस प्रकार पार्श्वनाद भगवान ने अपने इस पर्याय में दर्शन विशुद्धी पुर्वक सोला कारण भावनाओं का निरंतर चिंतवन कर तिर्थं कर नाम कर्म का बंद कर लिया अब यहां से शुरू होती है मरु भूति के जीव की तिर्थं कर पार्श्वनाद बनने की यात्रा एक दिन जब राजा मुनिराज शीरवन में ध्यान कर रहे थे तभी पापी कमट के जीव ने सात्वे नर्क से अत्यंत दुख भोग कर सिह के रूप में बन में आया और वो पुर्व भव के बैर भूख से पिड़िक अपने तीखे दातों से मुनिराज का कंट पकड़ लिय और घूप उपसर्ग किया तथा मुनिराज ने अपने प्राणों का त्याग कर अपने पुन्योदे से नवे भव में प्रानत नाम के स्वर्ग में प्रानतेंद्र बलें वह कमट पांचवे नर्क में गया इस प्रकार कमट का जीव कई बाद नर्क में चाकर कई सहस्त्र सागर आयू तक बार बार अनंत दुखों को भोगता रहा वो जीव अनंत मुरत में निंद नियम पुर्ण शरीर प्राप्त कर वो एक अजार भी छूओं के स्पर्ष से भी अधिक वेदना देने वाली कर गीर पड़ता वह अने को बार वजीव पांच सो योजन उचल कर जैसे ही प्रुथवी पर गीरता उसका शरीर आटे के समान भीखर जाता एवां अत्यंत दुख को प्राप्त होता वह प्रिथवी अत्यंत दुर्गंदित तथा गलानी से युक्त थी जहां चबी खून औ और कीडों की कीचल विद्धमान थी कोई नारकी इस जीवन की हड़ियों को चूर चूर करते तो कोई बैर के कारण हर्श पुर्वक नेत्र उपाड रहे थे कोई दुष्ट दातों के समुह से आतों की पंक्तियों को तोड रहे थे तो कोई दुष्ट नारकी हाथों और पै टालते तो कोई नारकी मांस भक्षन से उत्पन्न पाप के कारण उसके शरीर संबंधी मांस को तिल-तिल के बराबर खंड-खंड कर खाते थे कोई परिस्त्री के संगम से उत्पन्न पाप के कारण संतप्त लोहे की पुत्लियों से उसका बलपुर्वक आलिंगन कराते थे यह पुर्व के महापाप से मैं इस नरक में आगी रहा यहां की दुरगंद तो सहन नहीं होती सारा शरीर अतीशित से जमकर शुन्य होता जा रहा है इस नरक के कुवे में से कब मुक्त होंगा इस प्रकार अत्यंत दुखी होकर विलाप रुदन करता रहता किन्तु वहां उसका रुदन सुनने वाला कोई नहीं होता कोई उस पर दया करने वाला नहीं होता इस से विपरीद अन्य नार की जीव कुर प्रहारों से उसको मारते हैं भूखे प्यासे उस जिव को असंख्य वर्ष तक खाने के लिए अन्य तता पीने के लिए पानी नहीं मिलता है दुख से घिरे हुए उस जिव को कुछ भी भान नहीं होता है धर्म का सेवन तो किया नहीं धर्मात्मा की विराधना करके केवल पाप का ही सेवन किया था, तो उसको सुख कहां से होगा? मरु भुतिर है अपने पुनेों दैसे, कभी वजरकोष घजराज, तो कभी शशी प्रपदेव, कभी मुनी अगनी वेक, तो कभी विद्युद प्रपदेव, कभी चक्रवर्ती वजरनाभी, तो कभी अहम इंद्र, कभी आनंद मंडलेश्वर, तो कभी आनत स्वर्ग में आनत प्रेंद्र बंद कर झन्म लिया और बोख्ष महल की हर एक सीड़ी को पकड़ते हुए आगे बढ़ते गये तो कमठ अपने पाप उद्यसे सभी सर्थ तो कभी पांचवा नर्क कभी अजगर तो कभी छटा नर्क कभी भील तो कभी साथवा कभी क्रोड सी तो कभी पांचवा नर्क की किचण के दलदल में जगडता ही चला गया और नीचे गिरता ही चला गया बैर के भी कई रूप होते हैं कुल दो ही होना अलग । सामान्य जन से बैर अलग चीज़ हो पर जो भठात बैर कुल बैर होता है वो साथ भव तक जाता है देखा दो भण्यों की दुश्मनी का परिणाम इसलिए अपने कुल और वन्ष से कभी बैर नहीं करना चाहिए इतिहास भी यही कहता है कि पराद प्रो कभी भी नहीं होना चाहिए अन्यथा उसके परिणाम बहुत विशम होते हैं जैसे विविशन नावन जैसे कावरों पांटव आज कल के कई उदाहरण देरीच है अम्बानी बंदूओं की लडाई प्रमोद महाजन, प्रमिन महाजन, भाई-भाई के दुश्मन स्वयम के भाई ने ही गोली मार दी ये सब खुन का वित्रो है जैन दर्शन ये कहता है कि घर की ये लडाई हमें कई भाव तक परिशान करती है अतर इस पाप को मत करें जिस रिष्टे में प्यार, सम्मान और समझ होनी चाहिए उस रिष्टे में विद्धोव, धिना और बदला लेने की भावना होना सब खत्म कर देता है जो बच्पन में तुम्हारी खुशी की बजह था वो बड़े होते ही आस्मों की बजह क्यों बनता जाता है जो बच्पन में अपना आधा हिस्सा भी देने को तयार था वो बड़ा होते ही दूसरे का आधा हिस्सा चीनने पर क्यों आतुर हो जाता है ये सब बैर भावना से होता है जो समय के साथ सिर्फ बढ़ती जाती है जरा सोची दस भवतों महा पुर्षों के बैर ने ले लिए हमारा तो पता नहीं कितने भव तक चलेगा देखो तो सही बंदू अपना जैन दर्म कितना महान है कि उसके सेवन से पशू भी आत्मज्यान प्राप्त करके परमात्मा बन सकता है प्रत्यक आत्मा में परमात्मा बनने की शक्ती विद्यमान है ऐसा अपना जैन दर्म बतलाता है वाह जैन दर्म वाह अगर आप में से किसी का भी अपने भाई से बैर है तो आज ही क्षमा मांग कर दूर कीजिए जिस प्रकार भरत ने जब तक माहुबली से क्षमा नहीं मांग ली तब तक उन्हें भी मोक्ष नहीं मिला इसलिए पुल्द्रो भाई-भाई से दुश्मनी मत कीजिए वरना भगवान भी उस दुश्मनी से बचा नहीं सकते और ना बच सकते हैं अब यहां से शुरू होती है मरुभूती के जीव की तिर्धनकर पार्षवनात बनने की यात्रा जो आप लोग इस पंच कल्यानक के माध्यम से मरुभूती के दसमे भव के रूप में देख रहे हैं बोलो पार्षवनात भगवान की जय अब बोलो आप लोगवान की जया आप लोगवान की जया जया है अब बोलो आप लोगवान की जया है देखो यह थे अपने प्राषवनात भगवान के दस भव अब कल पंच कल्यानक हैं सब काद्य पूजा वगरा सब जो है नित नियम से चलेगी तुम्हें साड़े छे बज़े आपको आना है उसके बाद में साथ बज़े पूजा शांती दारा वगरा सब होगा उसके बाद में सवेरे वोई जन्मक कल्यानक का करिकर्म रहेगा क्रपया आप समय से ही सब चीज़ें चलेगी आप अभी देखो गड़ी में नो बच के पाच मिंट में हो रहे हैं वोई राइट टाइम पे छे बज़े बोजन साला खतम सब्सक्राइब लसक्राइब और अब वोई नो बज़े प्रोग्राम चलाओ और नो वज़े आपका प्रोग्राम खतम सवेरे टाइम को आप ज़रूर ध्यान रखे हैं हमारे पुजारी जी है आपको सब इसकी जान कर देंगे जन्द कल्यानक का भी उत्सव जो है बहुत अच्छे से तैयारी की है क्रपए आप सभी समय पर तैयार होके आए इंद्र नानी एक बार पुजारी जी कुछ के लाट करें पंडी जी बोले सभी को यह सुचित किया जाता है कि जितने भी इंद्र बने है वो लोग सब अपने कपड़े पहन के आएंगे जन्मा भिशेक के समय उन्हीं कपड़ों से कलश करना है इस्त्रिया कलश नहीं करेंगी ओली पुरुष करेंगे और जो कपड़े उनको दिये गये हैं उसमें ही कर करना है और जिनके पास कपड़े नहीं है जिनोंने सिर्फ कलश लिए हैं उनको कपड़े दिये जाएंगे जिसमें उनको कलश करना है तो सबी अपनी कलश की बुकिंग कराके कपड़े प्राप्त कर ले धन्यवाद ना पर सेंद्व सुचित कर रहे हूं कि जन्मा भिशेख के लिए इस्त्रीयों को अनुम्ति नहीं सरया नहीं करेंगी ओलनी पुरुष लेगे ठीग है कि जिएह 27 कल्याणक के अपने कपड़े नहीं पेने हैं वही कल्रोंते कपड़ेg के आने ऊपने जितने भी इन जिन्दाणी सभी के पास लेंगे जन्व कल्यानक में आपको लेंगे वाली ड्रेस्पेन का लिए जैजिनेंद्र मिलते हैं कल सुबह जैजिनेंद्र अब एक ऐसे पवित्र इस्थान पर बेठे हैं जहां आनन्द ही आनन्द की बोचार हो रही है और ये च्छन बहुत महात्पून है जदी आप आत्मा से संबंदित जीवन से संबंदित मन और बचन से संबंदित सब्दों को एकसेप्ट नहीं कर पाते नहीं सुन पाते तो आप अपनी जिन्गी की सबसे बड़ी भूल कर रहे हैं एक छोटी सी घटना या कथा आपके सामने रख रहा हूं ज्यादा समय की नहीं है लेकिन है एक यात्री यात्रा पर निकला अबस्तुता अगर देखा जाए हमारी जिन्दगी बी से लेकर डी तक है और एक सम्मेक डिस्टी की जिन्दगी बी से लेकर के नी तक है जन्म से लेकर के मरंड तक और जन्म से लेकर इंदिर्वान तक अब हम अपनी लाइब को कैसे जीते हैं हम क्या चेहन करते हैं किन बस्तूं के साथ अपना लगाव रखते हैं यह हमारे मन और आत्मा के उपर निर्भर करता है अगर तुम्हारे पास कहीं दुख है तो आप हमेशा कहते हैं कि उसके कारण से है बस यह तुमारी जिन्दगी की सबसे बड़ी भूल है दुख बाहर से नहीं भीतर से पैदा होता है तो एक कहानी छोटी शी है उसे समझ लीजे कि आप कहां मिस्टिक कर रहे है एक बेक्ती आत्रा पर निकला है दुफेर का समय है बगीचा सामने है उसकी नजर पढ़ जाती है बगीचे की और बड़े दिल से देखता है सोचता है कितना बड़ी है सुंदर बगीचा है बरक्च में मधूर मधूर सुगंदित आम लटक रहे हैं ऐसे आम मैंने कहीं देखे नहीं ऐसी सुगंद कभी मिली नहीं आज में कहां सा आगया सुर्ग में क्या आज प्रक्रती ने अपना परिवर्तन बदल दिया क्या मैं कहीं सुर्ग देख रहा हूं या कहीं भोग भूमे में पहुच गया हूं यह सब क्या हो रहा है यह क्या देख रहा है उसके मन में एक प्यास पैदा हो गई एक भूख पैदा हुई और एक आवाज उठी ऐसे आम मैंने जिन्दगी में कभी नहीं देखे कास ये आम मुझे मिल जाए तो धीरे से एक आवाज मिलती है अपने कदम बढ़ाओ आगे जाओ वो आगे चलता है पेड़ के निकट पहुँच जाता है देखता है लाओं कैसे ऐसे फिर उसे एहसास होता है मेरे पास हाथ है पाओं चल चुका है मैं अगर ऐसे पकड़ करके चड़ जाओं तो यह आम मुझे मिल जाएंगे पकड़ करकी वो फिर पेड़ पर चड़ता है आनन्दित हो जाता है इतने मधुर इतनी सुगन कहीं मैं स्वर्ग में तो नहीं हूँ फिर आवाज होती है तोड़ लीजे वो आम को तोड़ लेता है फिर सोचता है कि एक में क्या होगा तो मन आवाज देता है जितने तोड़ना है उतने ही तोड़ लीजे बड़ा आनन्दित होता है एक आम जैसे हाथ में लेता है तो हाथ को जराभी सर्म नहीं लगती एकदम से वो अपने मूँ के पास ले जाता है फिर सोचता है कि कैसे खाऊं तो जिभा अपने आप बाहर निकलती है खाना सुरू करता है खाने के समय इतना मगन हो जाता है कि ऐसे मधुर आम ऐसा बगीचा ऐसा रूप और रंग ऐसी मधुर आभाएं किसने बसाया होगा कौन ऐसा रहा होगा ऐस धरा की उपर जैसे मधुर मधुर पेड़ खड़े होंगे ऐसे फल लगे हैं ओओओओओओओओओद बड़े आनन के साथ वो उतरा और खाने में मस्त हो गया आज मेरे जीवन में ऐसा जो मिला है ऐसा आउसर कभी नहीं देखा हे भगवान पस इतना ही कह रहा था एक ब्यक्ती पीछे से आ करके एक ब्यक्ती पीछे से आ करके उसे डंडा मारता है डंडा पीठ में मारता है चोट लगती है आँख से आँशू टुपगने लगते हैं लेके कौन गया? पाउन तोड़ा किसने हाथ ने देखा आँख ने तोड़ा हाथ ने स्वाद लिया जिबाने यहां यहां तक ठीक था लेकिन पिटा कुन आप वहीं थे क्या पिटा कौन पिट आशू निकले कहां आख से यह कर्म की स्टोरी है हम नहीं समझ पाते हैं इसलिए कथा आपके सामने रखी मैंने कि गया कोई चला कोई तोड़ा किसने खाया किसी ने पेट में चला गया और रोई कौन आख पिटी कौन पिट तो जिसने देखा था उसका दोस्त था आख की नसर अगर वहां नहीं जाती तो पिटने की बारी तो रोई उसके साथ सुरू हो जाता है और बंधन सुरू होता है देखने का भी विवेक होना चाहिए चलने का भी विवेक होना चाहिए सोचने का भी विवेक होना चाहिए और किर्या करने का भी विवेक होना चाहिए और जब ऐसे मुक्म मिले तो हमें जिन्दगी को सफल करने का भी विवेक हमारे पास होना चाहिए आज हम यहां पर जहनीज में के अंदर वो दिर्स, वो कहानी, वो चित्र, वो दास्तान, वो अतीर, हमने भगवान को नहीं देखा, मा नहीं देखा, पिता नहीं देखा, किसी नहीं देखा, लेकिन आज यहां पर हम वो इस्थिती पैदा कर रहे हैं कि एक बीज कैसे बॉया जाता है